सभी को मेरा नमस्कार। दोस्तों, आज के हमारे इस वीडियो में हम आपके लिए नरक चतुर्दशी की बहुत ही पौराणिक कथा लेकर आए हैं। दोस्तों, नरक चतुर्दशी के दिन व्रत किया जाता है, जिससे मनुष्य के सारे पापों कर्म छूट जाते हैं और मनुष्य को मोक्ष की प्राप्ति होती है। तो दोस्तों, इसकी कथा इस प्रकार प्रचलित है। दोस्तों, कहा जाता है कि बहुत समय पहले रतिदेव नामक एक बहुत धर्मात्मा राजा हुआ करते थे। उन्होंने अपने जीवन में भूल कर भी कोई पाप नहीं किया था। उनके राज्य में प्रजा भी सुख शांति से रहती थी, उन्हें कोई परेशानी नहीं थी। लेकिन जब राजा की मृत्यु का समय आया तो उन्हें लेने के लिए यमदूत आन खड़े हो गए। रतिदेव ने यह देखकर हैरान होते हुए कहा और उनसे विनय कहा करते हुए कहा, हे यमदूतों, मैंने अपने जीवन में कोई पाप नहीं किया है, फिर मुझे ये किस पाप का दंड भुगतना पड़ रहा है जो आप मुझे लेने आए हो? क्योंकि आपके आने का सीधा संबंध ये होता है कि मुझे नरक में वास करना होगा। उसके बाद यमदूतों ने कहा कि हे राजन, वैसे तो आपने अपने जीवन में कोई पाप नहीं किया है, लेकिन एक बार आपसे ऐसा पाप हुआ है जिसका आपको भान भी नहीं है। एक बार एक विद्वान गरीब ब्राह्मण को आपके द्वार से खाली हाथ भूखा लौट जाना पड़ा था, यह उसी का कर्म फल है। तब राजा ने हाथ जोड़कर उनसे प्रार्थना की कि मुझे एक वर्ष का समय दे दीजिए ताकि मैं अपनी गलती को सुधार सकूं और अनजाने में हुए इस पाप का प्रायश्चित कर सकूं। तब राजा के सत्कर्मों को देखते हुए यमदूतों ने उन्हें एक वर्ष का समय दे दिया। अब राजा अपनी भूल को लेकर काफी पश्चाताप कर रहे थे, साथ ही उन्हें चिंता सता रही थी कि इस पाप से मुक्त कैसे होंगे। वह अपनी चिंताओं को लेकर सीधा ऋषियों के पास जा पहुंचे। ऋषि बोले, हे राजन, कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी का व्रत करने से बड़े से बड़े पाप भी क्षम्य हो जाते हैं। आप कृष्ण चतुर्दशी का व्रत विधि पूर्वक करिए। इसके पश्चात ब्राह्मणों को भोजन करवाकर उनसे उनके प्रति हुए अपने अपराध के लिए क्षमा याचना करिए। फिर क्या था, राजा रंती को तो बस मार्ग की तलाश थी। उन्होंने ऋषियों के बताए अनुसार चतुर्दशी का व्रत किया, जिससे वे पाप मुक्त हुए और उन्हें विष्णु लोक में स्थान प्राप्त हुआ। तब से लेकर आज तक नरक चतुर्दशी के दिन पाप कर्म व नरक गमन से मुक्ति के लिए कार्तिक मास की कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी का व्रत किया जाता है, जिससे मनुष्य को अपने पापों से मुक्ति मिलती है और जो उनसे अनजाने में पाप हुआ है उनसे उनको छुटकारा मिलता है। तो दोस्तों, आप इस दिन व्रत जरूर करिए और अपने से जो अनजाने में कोई पाप हुआ है या गलती हुई है उससे अपन को छुटकारा मिल सके। तो दोस्तों, कैसा लगा आपको ये वीडियो, आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइए तथा अपने दोस्तों और रिश्तेदारों को इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। और हाँ दोस्तों, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरे ऐसे ही वीडियो की जानकारी आपको जल्द ही मिल सके। धन्यवाद।